राम राम किसान भाइयों। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कि यदि आप आलू की खेती करते हैं तो उसमें आलू के जब आलू जम आता है, उसका जमाव हो जाता है, पौधे थोड़ा बड़े हो जाते हैं, लगभग 10 से 15 दिन के या 20 दिन के हो जाते हैं, तो आलू को नुकसान पहुँचा ले पहुँचाने वाले जो खरपतवार होते हैं वह फसल को नुकसान पहुँचाते हैं आलू की, और जिससे आपकी जो उत्पादन क्षमता है उनकी घट जाती है, जो पोषक तत्व हैं उनका अवशोषण करते रहते हैं, तो जो फसल की उत्पादन क्षमता है वह घट जाती है। तो आप इन खरपतवार से कैसे बचाव कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी करेंगे। किसान भाइयों, मेट्रीब्यूजिन सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी जो कि टाटा कंपनी का टाटा मेट्री के नाम से आता है, सुआल कंपनी का मेट्री स्टार के नाम से आता है, और बायर कंपनी का किसान भाइयों बायर कंपनी का Sencor के नाम से आता है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, बायर कंपनी का संकरा Sencor के नाम से आता है। तो किसान भाइयों, इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे कि यदि आपके आलू में किसी प्रकार के खरपतवार नाशी अनैच्छिक रूप से उग आते हैं तो आप इनका या इनकी रोकथाम आप कैसे कर सकते हैं, इनका नियंत्रण कैसे कर सकते हैं, जिससे कि आपके पैदावार पर कोई बुरा असर ना पड़े और ये खरपतवार नाशी नष्ट हो जाएं। इसका असर, इस दवा का असर आपके फसल पर कोई नुकसानदायक ना हो। किसान भाइयों, मेट्रीब्यूजिन सुआल कंपनी का मेट्री स्टार के नाम से आता है। इसमें मेट्रीब्यूजिन सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी पाया जाता है। इसकी जो मात्रा होती है सौ ग्राम प्रति एकड़, सौ ग्राम प्रति एकड़ किसान भाइयों, लगभग ये सौ ग्राम दवा एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त होती है। सौ ग्राम दवा को आप दो सौ लीटर पानी में घोल लेंगे, लगभग आपका एक एकड़ खेत धुलाई के लिए पर्याप्त हो जाएगा पानी। तो आप मेट्रीब्यूजिन का प्रयोग कर सकते हैं अपने आलू के खेत में। किसान भाइयों, मेट्रीब्यूजिन का प्रयोग गेहूं के खेत में या गेहूं की फसल में किया जाता है। गेहूं की फसल के साथ साथ गन्ना की फसल में भी किया जाता है। किसान भाइयों, यदि आपके आलू की फसल में चाहे चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार ना हों या सकरी पत्ती वाले खरपतवार हों तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यह बायर कंपनी की Sencor के नाम से दवा आती है, जिसमें मेट्रीब्यूजिन सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी पाया जाता है। यही दवा किसान भाइयों टाटा कंपनी की टाटा मेट्री के नाम से आती है, इसमें भी मेट्रीब्यूजिन सत्तर परसेंट पाया जाता है। और यही दवा स्वाल कंपनी की मेट्री स्टार के नाम से आती है। सौ ग्राम प्रति एकड़ यानी सौ ग्राम दवा आप एक एकड़ के लिए पर्याप्त होती है। इसकी जो मार्केट में प्राइस होती है किसान भाइयों। लगभग सौ से डेढ़ सौ के बीच में ही आपको इसी के आसपास में लगभग हर कंपनियों की मिल जाएगी किसान भाइयों। लेकिन जो यदि आपको सबसे बेहतरीन रिज़ल्ट लेना है, अच्छे परिणाम लेने हैं किसान भाइयों, तो आप आलू में मेट्रीब्यूजन का प्रयोग कर सकते हैं। आपके नज़दीकी मार्केट में जिस भी अच्छी कंपनी का मेट्रीब्यूजन सत्तर परसेंट डब्ल्यू पी मिल जाए, सौ ग्राम एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त होता है। सौ ग्राम को लगभग आप डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में आप घोल बना लीजिए और स्प्रे कर दीजिए अपनी खड़ी फसल पर, तो आपके आलू की फसल में चौड़ी पत्ती के खरपतवार हों या सकरी पत्ती के खरपतवार हों, किसान भाइयों सभी नष्ट हो जाते हैं। इसका रिज़ल्ट आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर मिल जाएगा। किसान भाइयों, छिड़काव करते समय आप अपनी फसल के ऊपर, विशेषकर आलू की फसल के ऊपर दोबारा तिबारा स्प्रे ना करें। यदि दवा बच जाती है तो उस दवा को आप कहीं फेंक दीजिए अलग जगह पर, क्योंकि दोबारा स्प्रे करने से इसका आपकी फसल पर इसका बुरा प्रभाव पड़ सकता है, जिससे कि आपकी फसल में नुकसान हो सकता है। तो कृपया करके आप इस दवा को दोबारा स्प्रे ना करें। यह दवा बच जाती है तो आप कहीं खेत में डाल दीजिए। यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय जवान जय।